YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabrain Abhi Tak और मैं हूं आपके साथ शीनम शर्मा। यूपी यूके लाइव में आपका स्वागत है। खबरों का रुख करेंगे उन्नाव नाबालिग रेप केस में आरोपी बीजेपी कुलदीप सेंगर को सीबीआई ने तीन दिन की हिरासत में लिया है। बुधवार को सीबीआई ने सेंगर को कोर्ट में पेश कर दिया और इस दौरान सीबीआई ने सेंगर पर आपराधिक षड्यंत्र और पीड़िता के पिता पर झूठे मामले बनाने का भी केस दायर किया है। रेप मामले में जब पीड़िता के पिता ने पुलिस से एमएलए पर मामला दर्ज कराने की बात कही थी तो सेंगर ने अपने प्रभाव का इस्तेमाल करते हुए उल्टे पिता पर ही केस बनवा दिया था, जिसके बाद में मौत भी हो गई थी और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में गहरी चोटों को वजह बताया गया था। तो उन्नाव रेप केस में एक नया मोड़ आया है। तीन दिन की हिरासत में आरोपी को ले लिया गया है। आरोपी कुलदीप सेंगर की हम बात कर रहे हैं, जिसे अब सीबीआई ने तीन दिन की हिरासत में ले लिया है और तमाम मामले भी उस पर दर्ज किए गए हैं। उनके पिता पर झूठे केस दर्ज कराने का मामला भी दर्ज किया गया है और तीन दिन की हिरासत में आरोपी कुलदीप सेंगर को ले लिया गया है। सीबीआई इस पूरे मामले की जांच कर रही थी, जिसके चलते अब सीबीआई ने यह बड़ा कदम उठाया है। सीबीआई ने कुलदीप सेंगर को हिरासत में ले लिया है। तो तीन दिन की हिरासत में रहेंगे आरोपी। अब आरोपी कुलदीप सेंगर जो एमएलए है, उन्हें अब सीबीआई ने हिरासत में ले लिया है। उन्नाव रेप केस में नया मोड़ आया है। अब कहीं ना कहीं केस के सुलझने की भी संभावना जताई जा रही है, क्योंकि कुछ शक के दायरे के होने के चलते सीबीआई ने उन्हें तीन दिन की हिरासत पर लिया है। सीबीआई को कुछ शक है, इसी के आधार पर तीन दिन की हिरासत में लिया है सीबीआई ने कुलदीप सेंगर को। और साथ ही आपको बता दें, तमाम मामले भी उन पर दर्ज हुए हैं और उनके पिता पर झूठे केस दर्ज करवाने का मामला भी उन पर दर्ज है और सीबीआई ने अब हिरासत में ले लिया है कुलदीप सेंगर को। उन्नाव रेप केस के आरोपी है कुलदीप सेंगर, एमएलए हैं और उन्हें अब हिरासत में ले लिया है सीबीआई ने। सीबीआई की ओर से जांच की जा रही थी इस पूरे मामले की, जिसके चलते अब सीबीआई ने यह कदम उठाया है और अब सीबीआई ने हिरासत में ले लिया है कुलदीप सेंगर को। तो उन्नाव रेप केस की जांच की जा रही थी, सीबीआई इस पूरे मामले की जांच में जुटी थी, जिसके बाद अब सीबीआई की तरफ से यह बड़ा कदम उठाया गया है। तीन दिन की हिरासत में लिया गया है आरोपी को। आरोपी कुलदीप सेंगर की हम बात कर रहे हैं, जिसे अब हिरासत में ले लिया गया है। साथ ही तमाम आपराधिक मामले भी उन पर दर्ज हैं, जिसके चलते अब उन्हें हिरासत में लिया गया है और कई अन्य तमाम मामले भी उन पर दर्ज किए गए हैं। जो पीड़िता थी उनके पिता पर झूठे मामले दर्ज करने का आरोप भी कुलदीप सेंगर पर लगाया जा रहा है।